भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। सबसे पहले जो आपके प्रश्न है उसी संबंधित जानकारी देने के बाद पूरे हथेली के विश्लेषण पर आएंगे। तो पहला प्रश्न ये है कि जॉब करना या बिजनेस करना क्या आपके लिए ज़्यादा ठीक रहने वाला है, क्या आपके भाग्य में, में भी लिखा हुआ है। तो सर्वप्रथम यहाँ पर आप देखिए कि आपकी भाग्य रेखा इस तरीके से चल रही है और मस्तिष्क रेखा के पहले आकर के रुकी और उसी में से एक शाखा निकल के पूरी की पूरी सूर्य के रेखा के तौर पे सूर्य के क्षेत्र तक पहुंच गई। यह कॉम्बिनेशन व्यक्ति को सरकारी जॉब दिलाता है और सिक्योर्ड जॉब देखने को मिलता है। करियर के regarding stability, success, wealth creation और ओवरऑल लक सपोर्ट, ये सब कुछ यहाँ पर नॉर्मली देखने को मिलता ही है। लेकिन आपके जीवन में अभी तक जो उतार चढ़ाव और संघर्ष रहे उसके पीछे मुख्य कारण है इस इन सब तरह की राहु रेखा। जब ये राहु रेखा एक्टिव होती है तो उस कंडीशन में बेफिजूल की भागा दौड़ी, अनावश्यक भय चिंता, अनावश्यक खर्चे, अनावश्यक रुकावटें, ये सब कुछ बहुत सरलता से देखने को मिलता है। ये रेखाएं सिर्फ जीवन रेखा को ही नहीं काट रही बल्कि मस्तिष्क रेखा तक पहुंच रही है, भाग्य रेखा को काट करके, जिसके कारण कार्यों में अड़चन, बाधा, देरी, रुकावट का सामना बहुत आपको करना पड़ा है पिछले तीन साल के अतिरिक्त में। अभी थर्टी फोर की आपकी एज है और रिसेंटली ये वाली राहु रेखा बहुत ज़्यादा एक्टिव थी जो एंड हो रही है अप्रोक्सीमेटली थर्टी फाइव के एज में। अब इसके बाद में और भी रेखाएं आ रही हैं, वो मंगल की तरफ से बहुत ज़्यादा प्रबल रूप से आ रही है, जो घर परिवार को लेकर के चिंता दे सकती है। जब भी मंगल की इस तरह की रेखा होती है तो मंगल की यह नकारात्मक ऊर्जाएं होती हैं जिसके कारण हमारा फोकस डिस्टर्ब होता है, कोई भी मकसद पूरा नहीं हो पाता है, बेबुनियादी तौर पे खर्चे, चाहे वो पैसों के रूप में हो या स्वास्थ्य के रूप में हो या फिर समय के रूप में हो, देखने को मिलता है। तो अगर आप यहाँ पर मंगल का उपाय करेंगे, क्योंकि यह पितृ दोष को भी यहाँ दर्शा रहा है, उसके बाद जाकर के आपको स्वास्थ्य संबंधी विषय में बहुत ज़्यादा सुधार आएगा। आप पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस कारक ही है मंगल का सबसे महत्वपूर्ण, तो आपको सफलता निश्चित रूप से मिल जाएगी जब आप मंगल का उपाय कर लेंगे, सकारात्मक अपने मंगल को आप कर लेंगे। इसके बाद में यहाँ पर जो भाग्य रेखा में परिवर्तन हुआ है ये बहुत अच्छा माना जाता है, क्योंकि यह इस तरह की भाग्य रेखाएं जो होती हैं ये जीवन में नए तरह के अवसर, उपलब्धियां और योग्यताओं को दर्शा रही होती है। और यह भाग्य रेखा आपके बुध के क्षेत्र पर भी झुक रही है और सूर्य पर तो पहुंच ही गई है। तो गवर्नमेंट जॉब के चांसेस आपके पाम में अभी भी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट अवेलेबल है। और बिजनेस लक के रिगार्डिंग बात करें तो सिर्फ यही रेखा नहीं है, बिजनेस के लिए अनदर लक लाइंस भी आपके पाम में अवेलेबल है, जो कंफर्मेशन देती है कि बिजनेस से आपका नाता कभी टूटने वाला है नहीं। जॉब भले से ही हो जाए लेकिन साइड बाय साइड आपका बिजनेस भी रन होता ही रहेगा। तो यहाँ पर आपको अभी जो समय आपका चल रहा है इसमें दो साल और महत्वपूर्ण है गवर्नमेंट जॉब के लिए।
अगर आप यहाँ पर अपने सन की स्थिति को अच्छा कर लेते हैं, मंगल का उपाय कर लेते हैं, तो 100 नहीं 200% आपको गवर्नमेंट जॉब हो जाएगा और पुलिस लाइन या फिर सिक्योरिटी लाइन में या फौज के अतिरिक्त यानी मंगल के ही अतिरिक्त आपको नौकरी भी देखने को मिलेगी। लेकिन जो बिजनेस लक लाइन है आपके पाम में वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो रखा है, जिसके कारण आपके जीवन में बिजनेस आपसे दूर जा नहीं पाएगा। बिजनेस के पास आप जाएंगे नहीं तो बिजनेस आपके पास खुद चल के आएगा और एक से अधिक व्यापार आप अपने जीवन में कायम करेंगे, यह रेखाएं स्पष्ट बता रही है। अब यहाँ पर पुत्र रत्न के बारे में बात करें तो यहाँ पर देखिए साफ तौर पे एक रेखा मजबूत स्थिति में है और दूसरा इधर भी हमको बायफोर्क का साइन दिखा है। यह दोनों कॉम्बिनेशन कंफर्मेशन देता है कि आपको बेबी बॉय यानी पुत्र रत्न प्राप्त होने वाला है। अब ये कब तक होगा तो देखिए यहाँ पर बहुत बारीकी से एक प्रोग्रेस लाइन निकली हुई है। ये प्रोग्रेस लाइन जब निकली हुई है उसी के पैरेलल आप देखिए कि जो सपोर्टिव लाइन है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव है, जिसे गार्डियन एंजल लाइन कहते हैं। अब यहाँ पर अगर इसका हम जजमेंट लेंगे तो ये अप्रॉक्सीमेटली 35 और 36 के मिड का पीरियड बैठेगा और इससे प्रोग्रेस लाइन के बाद में और अनदर प्रोग्रेस लाइन आपकी निकली हुई है और ये प्रोग्रेस लाइन मेनली आपकी प्रॉपर्टी बिल्ड करने में मदद करेगी। ये समय रहेगा अप्रॉक्सीमेटली 38 और तकरीबन 39 एंड 40 के मिड का। तो यहाँ पर इस तरह की जो प्रोग्रेस लाइन होती है इन्हें सक्सेस लाइन कहते हैं, सेल्फ मेड लक लाइन कहते हैं कि आप जैसे जातक जो भी इच्छा मनोकामना रखते हैं और उसके रिगार्डिंग जो भी प्रयत्न प्रयास करते हैं उसमें लाभ मिलता है। तो ये पुत्र रत्न के बारे में भी दर्शा रहा है और जॉब के रिगार्डिंग सक्सेस होने के चांसेस को भी कंफर्म कर रहा है। अब आपके हथेली में जो कमी है सबसे बड़ी वो ये है कि आपकी जो राहु रेखाएं हैं या मंगल की रेखाएं हैं वो कुछ ज़्यादा ही एक्टिव होकर के चल रही हैं, जो जाल को क्रिएट करती हैं। जाल का तात्पर्य ये होता है कि जीवन में उलझे रहना, किसी समस्या का समाधान सही ढंग से नहीं मिल पाना, जीवन शैली में किसी तरह की प्रगति उन्नति नहीं हो पाना, घिस पिट करके जीवन चलना या रोग ऋण शत्रुओं का सामना करना। रोग का सामना हुआ, ऋण का सामना हो रहा है, आगे चल के शत्रु का भी हो सकता है, लेकिन अच्छी बात यह है कि परमात्मा दयालु है आपके प्रति, आपके अंदर भी आध्यात्मिकता बहुत है, तो आपको कभी भी शत्रुओं का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आपके बाहरी मंगल की स्थिति में कोई भी नकारात्मकता नहीं है, तो किसी तरह की रोग ऋण शत्रु आपके ऊपर बहुत हावी हो नहीं पाएगी कभी भी। तो हमें जो उपाय करना है वो सर्वप्रथम इन रेखाओं का ही करना है और ये रेखाएं इस बात को दर्शा रही है कि आपके ऊपर पितृ दोष है, पितृ ऋण है और जब यह परिस्थिति होती है तो घर में किन्हीं किन्हीं ना किन्हीं का स्वास्थ्य खराब होता ही रहता है, जो इस बात का भी संकेत है कि जो पितृ पूर्वज हैं वो कहीं ना कहीं नाखुश है, हमें उनके लिए कार्य करने की ज़रूरत है, उनकी मनोकामना इच्छा चेष्टा आपके प्रति ज़्यादा है, आपको उनके लिए कर्म करना होगा।
अब यही कारण भी है कि शुक्र के ऊपर लगातार आड़ी रेखाएं प्रबलता से यहाँ दिखाई दे रही है, जो कि इस बात का संकेत होती है कि ऐसा व्यक्ति घर से बाहर जाकर के जीतेंगे और घर में आकर के हारेंगे। इसका तात्पर्य लड़ाई झगड़ा नहीं है, इसका तात्पर्य यह है कि घर में सुकून कम मिलता है। इसलिए कम मिलता है क्योंकि किसी न किसी तरह की तकलीफ, परेशानी, अड़चन या मानसिक तनाव की स्थिति या स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां लगे रहती है। तो शुक्र मेन कारक हैं आपके और आपके पार्टनर के। तो इस कंडीशन में जो यहाँ से प्रोग्रेस लाइन भी निकली हुई है शुक्र संबंधित, जैसे ये वाली, ये आपकी शुक्र की भाग्य रेखाएं हैं। ये शुक्र की भाग्य रेखाएं कंफर्मेशन देती है कि आपको आपके पार्टनर से आपके काम में बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा और क्लोज फैमिली मेम्बर से भी सपोर्ट मिलेगा। तो ये जो सपोर्ट है ये आगे चल के आपका भाग्य बनने वाला है। उसके पहले की ये अड़चने हैं, हमें इसको ठीक करना ज़रूरी है। और मंगल से जब भी रेखाएं प्रारंभ होती है तो इस कंडीशन में कुछ उपाय हैं वो तुरंत करने चाहिए। जैसे अभी पितृपक्ष आने वाला है, तर्पण आपको करना है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। किन्हीं भी पंडित के पास कहीं पर भी जा कर के आप सिर्फ तर्पण का नाम ले देंगे, वो करा देंगे ठीक ढंग से। और कुछ महत्वपूर्ण स्थान होते हैं जैसे हरिद्वार या फिर गया बोध, उज्जैन, वाराणसी, ये सब या काशी, इन सब जगह पे जा कर के अगर तर्पण करते तो और अत्यधिक लाभ मिलेगा। तर्पण के बाद में जीवन में सुकून, शांति, समृद्धि आना शुरू हो जाएगा। दूसरा, नीम का पेड़ आप लगा लीजिए कहीं पर भी। मंगलवार को छोड़ कभी भी ये नीम का पेड़ लगाइए। नीम का पेड़ मंगल को डिनोट करता है, या नीम का पेड़ जहाँ भी आप देखें वहाँ हमेशा पानी डाला करें। जितना अत्यधिक हो नीम का पेड़ लगाइए, सेवा करिए, नीम का पेड़ बड़ा करिए, तो ये आपके जितने भी दोष रहेंगे मंगल के, क्योंकि मंगल ही पुत्र रत्न को भी दर्शा रहे होते हैं, तो वो सब दोष खत्म हो जाएंगे। दोष खासकर कैसे खत्म होंगे? ब्लड प्रेशर की शिकायत खत्म हो जाएगी, जो आ सकती है वो खत्म हो जाएगी। दूसरा, बेफिजुल की भागा दौड़ी, अनावश्यक भय, चिंता, डर, ये सब कुछ खत्म हो जाएगा। स्टेबिलिटी लाइफ में आनी शुरू हो, हो जाएगी। मसल्स गेन होना, रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होने लगना, जो करियर या जॉब आप चाह रहे हैं उसके रिगार्डिंग सफलता मिलने लगने, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। अभी सावन का अंतिम पड़ाव ही आ चुका है। इस समय पर आप मंगलवार को छोड़ किसी भी दिन जा कर के नीम का पेड़ लगाइए, ऐसी जगह पे जहाँ पर आप उसकी देखरेख कर सकें। बहुत जल्द आपको इसका सुखद परिणाम आना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा एक और आपको काम करना है, वो है हनुमान चालीसा। हर दिन आपको हनुमान चालीसा करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। कम से कम आप सात बार करिए, और बाकी आपके ऊपर ये निर्भर करता है कि आप एक बार करें, सात बार करें, ग्यारह बार करें, लेकिन महत्वपूर्ण ये है कि हर दिन आपको हनुमान मंदिर जाना है, हनुमान जी का आशीर्वाद लेना है और हनुमान चालीसा करना है।
ये आपके आध्यात्मिक स्तर को, बुद्धिमत्ता को, विचार को, सोचने समझने की योग्यताओं को इतना ज़्यादा निखार देगा कि समाधान आपके पास ऑटोमेटिकली आएगा। ये ब्लेसिंग्स होती है जो आपको ऑटोमेटिकली मिलेगी कहीं ना कहीं से। आपने इतना ही अगर काम कर लिया तो ये जो जालीनुमा आकृति हम देख रहे हैं फिलहाल बना हुआ, जो पूरा जीवन उथल-पुथल करके रखा हुआ है, अंधकार दे करके रखा हुआ है भविष्य को लेकर के, ये सब कुछ धूमिल हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा आपको छः महीने के अंदर में। ध्यान रखिए, अभी से शुरू करेंगे 2024 मार्च तक आपके हाथ में रिजल्ट आता हुआ दिख जाएगा। क्योंकि आपका ये सारी बातें इतनी पुष्टि से इसलिए की जा रही है आपके साथ में, विशेष कारण है इसके पीछे। उन विशेष कारणों पे सर्वप्रथम आ जाते हैं। देखिए, भाग्य रेखा आपकी चली और उसमें सीधे के सीधे रूपांतरण हो गया। ये समय है आपके जीवन का तकरीबन 35, करेक्टली एकदम 35 है जिसमें रूपांतरण हो रहा है और एक से ज़्यादा माध्यम से धनार्जन की योग्य 38 के एज में ही दे रहा है, जिसका तात्पर्य यह है कि आप व्यापार से भी और किसी तरह करियर से भी या जॉब से अर्निंग करते हुए देखने को मिलेंगे 38 के एज में। लेकिन इसका जो प्रभाव है वो 35 से आना शुरू हो रहा है। अब हम आते हैं आपके लाइफ लाइन पे। तो लाइफ लाइन पे हम देख सक रहे हैं कि इसमें जो लास्ट आड़ी रेखा या स्ट्रेस लाइन काट की गई है वो भी 35 की पीरियड में ही है और उसके बाद में हमें किसी तरह की स्ट्रेस लाइन नहीं काटती दिखाई दे रही है। बस स्ट्रेस लाइन आकर के जुड़ जरूर रही है इधर पे एक दो, लेकिन काट नहीं रही है, जो एक स्मूथ लाइफ को और अच्छे खासे जीवन शैली को, जिसमें अनावश्यक तकलीफ, परेशानियां या चिंता या किसी तरह का घटना, ये सब कुछ नहीं होने वाला है साफ तौर पे। अब हम मस्तिष्क रेखा में भी देख लेते हैं जो हमारा बुद्धि, विवेक, ज्ञान, मानसिक योग्यताओं को दर्शा रहा है। तो यहाँ पर साफ रूप से आप ये देखिए कि इधर द्वीप की आकृति बनी हुई है और द्वीप की आकृति मस्तिष्क रेखा पे बनने के कारण निर्णय नहीं ले पाते हैं सही ढंग से, कन्फ्यूजन ज़्यादा रहता है, बेफिजूल की मानसिक तनाव आती है, मानसिक बोझ बढ़ता रहता है, करियर को लेकर के स्ट्रेस, स्ट्रगल, डिस्टर्बेंस रहता है, जैसे इनसिक्योरिटी की भावना होना। इसके अलावा बेफिजूल का डर, भय, चिंता, ये सब कुछ वह योगों को निर्मित करता है जिसमें व्यक्ति एक चक्रव्यूह में फंसा ही रह जाए, समाधान नहीं निकल पाए, अंदर ही उसमें भटकते रहे। तो ये परिस्थिति आपके जीवन में जो प्रारंभ हुई वो समय था आपके जीवन का तकरीबन 27, करेक्टली 27, और यही कॉम्बिनेशन एंड हो रहा है करेक्टली 35 के एज में, यानी पिछले 8 साल के आसपास से आपको यह मानसिक बोझ, तनाव की स्थिति रही। यह आइलैंड कब बना ये नहीं हम देख सकते, लेकिन यह आइलैंड अभी बना हुआ है, तो पिछले 3 साल से तो बहुत ज़्यादा तकलीफ आपको दिखाई दे रही है। अब ये जब आइलैंड ख़त्म हो रहे हैं तो उसके बाद में आप देखिए बहुत माइन्यूट लेवल पे एक रेखा पूरी की पूरी झुकी हुई है आपके बुध के तरफ में, जो व्यापारिक गुण, व्यापारिक योग्यता, धनार्जन की योगों को बहुत ज़्यादा मजबूत करती है। और उसके बाद में छोटी-छोटी शाखाएं और निकल के बुध की तरफ जा रही है, जो बिजनेस लक, बिजनेस मेंटेलिटी को बहुत इंप्रूव करती है।
अब इस कंडीशन का तात्पर्य होता है कि आप पैसा कमाएंगे नहीं, पैसा बनाना ही शुरू कर देंगे आने वाले तीन साल के अतिरिक्त। पिछला तीन साल ख़राब, आने वाले तीन साल बहुत अच्छा, यह इसका संकेत है। और इसके बाद में आपकी जो मस्तिष्क रेखा है वो बिल्कुल स्पष्ट, शांत, स्थिर होते हुए एकदम लगातार स्मूथली चल रही है, जिसका सीधा तात्पर्य होता है कि कोई mental pressure, mental stress, confusion, mental disturbance कुछ नहीं रहेगा, सिर्फ जीवन में सुख, शांति, समृद्धि, खुशहाली, यह चीज़ें आनी शुरू हो जाएगी। अब यही चीज़ हम कंफर्म करते हैं हार्ट लाइन के ऊपर में। तो आप ये देखिए कि आपकी यह एक हार्ट लाइन है, अब ये वाली हार्ट लाइन जो है फैल करके यहाँ पर चली है ये, और जब ये ऐसी फैल करके चलती है तो इमोशनल डिस्टर्बेंस और हेल्थ इश्यूज फेस करने पड़ते हैं। लेकिन जस्ट यह रेखा एंड तो बहुत लेट में हो रही है, लेकिन इसके कंपेरेटिवली एक लाइन आपको यहाँ पर आकर के हार्ट लाइन में तब्दील हो रही है। और इस हार्ट लाइन की शुरुआत हम देखेंगे तो ये भी है थर्टी फाइव, जिसका तात्पर्य यह है कि आपकी इमोशन स्टेबल हो जाएंगे, हेल्थ के रिगार्डिंग पॉजिटिविटी आ जाएगी, मेजर हेल्थ इशू डिस्टर्बेंस नहीं आया, आने वाला है। तो देखिए ये चीख चीख करके साफ रूप से बता रहे हैं कि आपका जीवन साल भर के अंदर में कितना बड़ा रूपांतरित हो रहा है, कितने बड़े स्तर से बदल रहा है। बस कंडीशन ये है कि आपको इन नेगेटिव की जो रेमेडीज सजेस्ट की है तुरंत फॉलो करनी है। और एक डिस्टर्बेंस और है पाम में, वो है सूर्य पे। जब भी सन माउंट के ऊपर में मल्टीपल लाइंस आ जाता है तो यह बहुत ज़्यादा मन भटकाता है, हर तरफ ध्यान भटकता है, हर तरह का कार्य करने का मन करता है, फोकस में तो बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, जिसके कारण कोई भी काम कंसिस्टेंसी में नहीं होता, रुक रुक करके होगा, नहीं तो काम में ही तब्दील हो जाएगा बार बार। आप जैसे जातक समस्याओं से लड़ते नहीं हैं बल्कि समस्याओं के हल में भागते हैं, ताकि ये छूट के दूसरी उपलब्धि हासिल हो जाए या दूसरे तरफ ऐसा लगता है कि दूसरा कार्य करके समस्याएं कम हो जाएगी, ऐसा नहीं है। यह सूर्य रेखा बिल्कुल भी अच्छी नहीं मानी गई है। ये फोकस, डेडिकेशन, काम के प्रति और एम को लेकर के क्लियरिटी में बहुत कमियां लाती हैं, जिसके कारण कोई भी मकसद या मुराद पूरा नहीं हो पाता है। हर चीज़ आपका आधा अधूरा देखने को मिलेगा, आधे अधूरे काम, आधे आधे रास्ते पहुंच करके वापस पलटना, बार बार दूसरों की सलाह मशवरा सुनना या दूसरों के सलाह या दूसरों के अनुसार चलना, ये सब कुछ फिर करियर के लिए तो या फिर आपके खुद के मान सम्मान के लिए भी अच्छा नहीं है। तो इस कंडीशन में आपको एक ही काम करना चाहिए, वो भी कंसिस्टेंसी, प्रिंसिपल बना करके के चलना चाहिए, रूल्स रेगुलेशन या डिसिप्लिन मेंटेन करके, और सन रेमेडी भी प्रेफर करना चाहिए ताकि enough name, fame, respect, success मिल सके। अदरवाइज टाल मटोल या एक तरीके से ले दे करके नॉर्मली लाइफ फिर इस कंडीशन में व्यक्ति की रह जाती है। हर एक तरह की योग्यता रहती है, लेकिन योग्यताओं का लाभ ही नहीं मिल पाता क्योंकि योग्यता निखरती नहीं है। तो इसको ठीक रखना ज़रूरी है, बाकी और कोई भी मसला आपके हथेली में नहीं है। और जहाँ तक बात करें हम प्रॉपर्टीज़ के रिगार्डिंग, तो देखिए अभी आपके पाम में ये जो हमने बताया सेल्फ मेड लक लाइन, ये डेवलप हुआ है और यहाँ पर एक प्रोमिनेंट ट्रायंगल का साइन आ गया है। जब ऐसा ट्रायंगल का साइन आता है तो बहुत आलीशान घर बना लेते हैं, कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छा कर पाते हैं और यह करेक्टली फोर्टी के एज के पहले ही बन रहा है। तो यानी आप मान के चलिए कि थर्टी एट के एज में आपका प्रॉपर्टी डेवलप हो जाएगा और बहुत लग्जरीज कंफर्ट आप एंजॉय करेंगे और खुद का इंडिपेंडेंट बिजनेस आपका रहने वाला रहेगा, जिसमें आगे चल के आपके पार्टनर का या स्पाउस का सपोर्ट आएगा और वह काम से भी आपको बहुत अच्छा धनार्जन होगा। तो इसीलिए आपका फ्यूचर आगे चल के मेनली बिजनेस में है, लेकिन फ़िलहाल दो साल के अतिरिक्त आपको जॉब लगने के चांसेस अच्छे हैं अगर आप उसके प्रति डेडिकेटेड रहते हैं। और अगर आप जॉब ना भी करना चाहें कोई मसला नहीं है, क्योंकि आपका मरकरी लाइन स्ट्रांग है, तो आप एक ही व्यापार से बहुत सारे व्यापार जागृत कर पाने में सक्षम रहेंगे। ये जान लीजिए कि यह बाधाएं रेखाएं आपको कुछ काम बनने नहीं दे रही हैं, इसका जैसे ही उपाय हो जाता है उसके बाद में आपके काम बनना शुरू होंगे। यह बाधाएं रेखाएं इतनी ज़्यादा प्रबल भी होती हैं कि हम उपाय भी करने जाएं तो भी हमको रुकावट आ जाता है। तो आप देखिएगा अभी इनिशिएटिव आप रेमेडीज़ के रिगार्डिंग लेंगे, आपको चुनौतियाँ आएंगी, वहाँ पे कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस आएगा, लेकिन ईश्वर की आराधना करके, ईश्वर से हाथ जोड़ करके, ईश्वर के सानिध्य में रह करके आप करना शुरू करिए, सारी बाधाएं हटना ऐसे धीरे धीरे कर शुरू हो जाएगी। फिलहाल आते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के अतिरिक्त, तो, तो फिंगर की लेंथ पाम के कंपैरिजन में बहुत लॉन्ग है। देखिए ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा माना गया है उन लोगों के लिए जो एकांतवास में काम करना चाहते हैं, पेशेंस के साथ काम करना चाहते हैं, जिन्हें स्ट्रेसफुल सिचुएशन हैंडल करना बहुत अच्छे से आता है। आप जैसे ज़्यादा कभी भी तुरंत प्रतिक्रिया नहीं देते, सोच विचार के सूझबूझ के साथ अपनी प्रतिक्रिया देना, बात कहना, निर्णय लेना बहुत पसंद करते हैं। ऐसा नहीं है कि कुछ भी अभी सोचा तो उस पर तुरंत ही काम कर लिया जाए, पूरा एनालिसिस, ऑब्जर्वेशन, एनालाइज करके मेनली काम करते हुए पाए जाते हैं। तो एक, एक तरीके से शांत रहना, धीरे धीरे बोलना, आराम से बोलना, आराम से कहीं मिलना, अपने उत्साह उमंग को ज़्यादा नहीं दर्शाना, शांति से एक जगह बैठ के लंबा काम कर पाना, लड़ाई झगड़ा जैसी चीज़ों से दूर देखने को मिलना, यह बेसिक नेचर में आता है। क्योंकि लॉन्ग फिंगर है तो वह अपने थॉट को एक्शन में कन्वर्ट करने में समय लेती है। तो यह कॉम्बिनेशन वह सभी लोगों के लिए अच्छा है जो खुद का कोई भी काम करें, क्योंकि उसमें धीरे धीरे कर बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हो जाता है। और हमेशा ये पाया गया है कि जो लॉन्ग फिंगर वाले लोग होते हैं ये दूसरों के अंडर भी बहुत अच्छे से काम करते हैं और अपने अंडर में भी दूसरों को रख अच्छे से काम करते हैं। कारण ये रहता है कि इनके अंदर सब्र बहुत अच्छा रहता है और सब्र के कारण ही इन्हें बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं अंत अंततः।
लिटिल फिंगर का पूरा झुकाव बाकी फिंगर की तरफ है, तो यह कॉम्बिनेशन फैमिली ओरिएंटेड बनाता है। फैमिली के प्रति इतना डेडिकेशन होता है, फैमिली मेम्बर्स हो गए, फ्रेंड या कलीग्स भी हो गए, कि कभी भी अपने लाइफ में सेक्रीफाइस करते हुए पीछे नहीं हटते अपने फैमिली के लिए। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर में थर्ड फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग है तो रिस्क टेकिंग नेचर रहेगा। सबसे मेन बात इसमें ये होती है कि आप अपने खुद के दम और बलबूते पर नाम व सम्मान कमाने में सक्षम रहने वाले हैं। इस तरह के जो गैप मेंटेन होते हैं थोड़ा अधिक खर्चीला स्वभाव देता है, बट मेनली यह इंडिपेंडेंट नेचर व्यक्ति को देता है। फिंगर के ऊपर हम देख सकते हैं कि सीधी खड़ी रेखाएं अच्छी खासी मौजूद हो रही हैं, जो फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच को दर्शाता है। तो हर परिस्थिति माहौल में ढल पाने में सक्षम रहते हैं और हर किसी से अच्छे मधुर संबंध निभा लेते हैं। यही रीज़न है कि मरकरी पर मल्टीपल लाइन्स है, जो मीठी बोली, आकर्षित व्यक्तित्व, एक हीलिंग टाइप का नेचर, बहुत जल्दी अपनापन महसूस कराना, दूसरों को जल्दी जुड़ जाना, एक बार जुड़े तो जुड़े ही रहना, ये सब व्यापारिक गुण के अतिरिक्त आता है। तो लोग आपसे आगे से लेकर कनेक्ट करेंगे, बहुत सारी मन की बातें आपसे शेयर कर सकेंगे, आप लोगों का भला करके ही धन, व्यापार और रिश्तों को कमा पाएंगे। ये कॉम्बिनेशन इतना अच्छा होता है। फिंगर के नोट्स देखिए, क्लियर कट डेवलप नहीं है, थोड़ी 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 शाखाएं सब जगह निकल ही रही है, जो एक कंफ्यूजिंग माइंडसेट देता है। कई मर्तबा सोच इतना लेते हैं कि निर्णय ही नहीं ले पाते। इसको ठीक रखने के लिए आपको अपने लाइफ में कुछ रूल्स रेगुलेशन ऐसे बनाने होंगे, जैसे कि एक नियमित समय में ही निर्णय लेना है, एक नियमित समय पे ही काम करना है और पूरा दूरदर्शिता रख करके करना है, चाहे कुछ भी हो अपने उस निर्णय या काम से हटना नहीं है। तो ये फिंगर के नोट्स ठीक बाद में होंगे, लेकिन आपकी सूर्य की कंडीशन अभी से ही ठीक हो जाएगी। तो अभी से ही आपको प्रॉपर नेम, फेम, सक्सेस और कन्फ्यूजन्स में कमी, ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा। फैलेंजेस की स्थिति और इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, आपके शुक्र की स्थिति भी अच्छी है, हृदय रेखा की स्थिति के बाद में आपकी व्यापार की रेखा की यानी मरकरी लाइन की स्थिति भी अच्छी है। ये सब कॉम्बिनेशन हेल्थ को अच्छा दर्शा रहा है। लेकिन जो राहु रेखा है वो इतनी प्रबल थी कि उसने थोड़े थोड़े आपको नुकसान दिए, बड़ा नुकसान देते देते रह गई। बड़ा नुकसान कभी भी अब आगे नहीं होने वाला है, लेकिन ये बात सत्य है कि हेल्थ के रिगार्डिंग आपको आगे चल कर के मेजर प्रॉब्लम इश्यूज नहीं आएगा। थंब का साइज़ यहाँ पर शॉर्ट है तो टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना, जल्दी निर्णय लेना या जल्दी अपने निर्णयों में चेंजेस कर लेना। जल्दी निर्णय का मतलब जैसे कि फिंगर लेंथ लॉन्ग है तो आप पेशेंस के साथ ही एट द एंड बहुत सूझबूझ के साथ निर्णय लेंगे, तो वो निर्णय लेने में जो समय लगाया, अब उस निर्णय को फिर बदलने में समय नहीं लगाएंगे, क्योंकि थंब का साइज शॉर्ट है तो जल्दी कन्विंस हो जाते दूसरों से।
जल्दी दूसरों के बातों में आते हैं, जल्दी परिस्थितियों के अनुसार ढलते हैं। तो इसके कुछ नकारात्मक और सकारात्मक दोनों बातें होती हैं। सकारात्मक बात इसमें यह है कि रात गई बात गई, बहुत जल्दी मूव ऑन या लेट गो कर पाते हैं, पुरानी बात भुला के बढ़े पाते हैं। नेगेटिव पॉइंट इसमें यह है कि कंसिस्टेंसी में काम नहीं होता है, कन्फ्यूजन्स बहुत रहते हैं, क्योंकि जो परफेक्शन है, डिसीजंस में परफेक्शन हो गए या प्लानिंग्स में परफेक्शन हो गए, उसके पीछे ध्यान ज़्यादा होता है, इसीलिए बार बार परफेक्शन स्टार्टिंग में ढूंढ रहे होते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। हमेशा perfection at the end end में आता है किसी भी काम के। तो यहाँ पर इसीलिए आपकी एक जो लक लाइन है माइंड लाइन पर रुकी हुई है, जो आपके करियर में बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन एंड चेंजेस कराएगी और वो चेंजेस आपको विद इन ईयर देखने को मिल जाएगा। थंब के ऊपर आपकी यव का साइन आ रहा है, आपको इंट्यूशंस आएगा, सिक्स्थ सेंस भी आपको आने लगेगा तुरंत जब आप रेगुलर बेस मेडिटेट करें या आध्यात्मिकता में कार्य करें या उन्नति करें। यह कॉम्बिनेशन स्पिरिचुअल बनाता है, मटेरियलिज्म लाइफ में बहुत अच्छी देता है। तो किसी तरह की सुख सुविधाओं की ऐसी कमी देखने को नहीं मिलेगी। और सेकंड फेलेंज की आड़ी रेखाएं बेफिजूल के बहसबाजी जैसी चीज़ों में फंसा सकती है। कभी भी दूसरों के मसलों में आगे से रह कर के ना जाएं या दूसरों के मसलों में ज़्यादा ना पड़े, वहाँ पर आपकी ऊर्जा का नाश होता हुआ देखने को मिलेगा। थंब के जॉइंट पॉइंट में मांसल कम है, तो यह कॉम्बिनेशन आराम प्रिय, लड़ाई झगड़े से दूर व्यक्ति को करता है। और पाम का जो स्ट्रक्चर है आपका, वो यहाँ पर रेक्टेंगुलर शेप में अवेलेबल है, थोड़ा सा फैला हुआ भी है, तो यह मानसिक रूप से ज़्यादा मेहनत कराने में व्यक्ति को सक्षम बनाता है। आउटर जोन ज़्यादा डेवलप है, जिसे सबकॉन्शियस जोन कहते हैं। तो आप अपने मन की बात सुनते हैं, लेकिन मन का काम कहीं ना कहीं पूरा नहीं करते हैं। यही रीज़न है कि लक लाइन भी रुक रही है, moon luck line mind line पे, कि आपका खुद का बुद्धि विवेक ज्ञान या कन्फ्यूज़न आपको आपके मन का काम पूरा करने नहीं देता है। लेकिन आप जितना ज़्यादा अपने मन का कार्य करेंगे, खासकर करियर को लेकर के, और करियर बिल्ड करने में किसी भी चीज़ का सेक्रीफाइस करना पड़े करेंगे, तो आप पाएंगे कि आपके जीवन में खूब सुख और ऐशो आराम, बहुत बड़ी योग्यता और बल, चाहे मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से या पैसों के रूप से, और बहुत अच्छे कनेक्शन एंड कॉन्टैक्ट्स, ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा। अब सबसे पहले यहाँ पर गुरु की स्थिति में आप देखेंगे, बहुत सही ढंग से रेखाएं बिल्कुल अपर पोर्शन में जा रही है। बहुत सारी इच्छा मनोकामनाएं रहेगी, बीच बीच में रुकेगी, फिर दूसरी इच्छा मनोकामनाएं आएगी, लेकिन ऊपर में जितनी भी यह रेखाएं हैं रुक रुक करके ही सही सारी मनोकामनाओं को सिद्ध कर देगी, पूरा हो जाएगा आपका अपने इष्ट देव गुरुदेव की कृपा से।
यहाँ पर इस तरह की जो आड़ी रेखाएं हैं जो शनि को छूती हैं, तो हमेशा धर्म से जो भी कर्म किया जाए उनसे लाभ मिलता ही है, भाग्य जागृत होता ही है, पुत्र सुख का और बच्चों से भी यह लाभ को दर्शाते हैं। हृदय रेखा पहले आपकी मंगल से बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्टेड थी, जो एग्रेसिव नेचर और मांगलिक योग को भी बढ़ावा देती है, दर्शाती है। लेकिन अभी के कंडीशन में ये रेखाएं बहुत धुंधली और कमज़ोर हो रही है, इसलिए गुस्सा, चिड़चिड़ापन या बहुत ज़्यादा मानसिक विचलन, तनाव, इन सब की स्थिति यह कम कर रहे हैं। और वहीं इधर से एक शाखा निकल के गुरु के ऊपर में जो पोर्शन है वहाँ पर छू रही है, जिसके कारण यह आपके अंदर दयालुता, प्रेम, करुणा, त्याग, दूसरों के प्रति समर्पण, इन सब चीज़ों को बढ़ा रहा है। इधर पे बायफोर्क का साइन है, इधर भी बायफोर्क का साइन है। ये सब कॉम्बिनेशन बहुत अच्छे माने गए हैं। धन के साथ सम्मान, समृद्धि और विष्णु चिन्ह का यह कॉम्बिनेशन स्टार्टिंग लाइफ टफ, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ रहा है, समय बढ़ रहा है, वैसे वैसे ग्रोथ इसको यह डिनोट करता है। विष्णु जी की किसी भी रूप में की गई आराधना आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होगी। और जैसा हम शुक्र में थोड़ी नकारात्मकता देख रहे हैं, लेकिन यह शुक्र बहुत सक्षम है बहुत बड़ा इंसान बनाने के लिए भी, क्योंकि यहाँ से भाग्य रेखाएं भी जुड़ी हुई हैं। इसीलिए कृष्ण जी की आराधना करना, राधे कृष्ण की कृपा से आप जीवन में बहुत ज़्यादा उन्नति, तरक्की और सफलताओं को प्राप्त करेंगे। बहुत प्रेम, बहुत अच्छा सकारात्मकता आपके जीवन में बढ़ेगा। तो इष्ट देव भी यहाँ पर आपके विष्णु रूप कृष्ण जी दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद में बीच की इस रेखा को विद्या रेखा कहा जाता है। हमारा ज्ञान, योग्यता, कर्म दूसरों के बहुत काम आता है। दूसरे लोगों का भाग्य आपके कर्म या राय के कारण बदलेगा, मजबूत हो जाएगा। और कुछ छोटी-छोटी शाखाएं हृदय रेखा से ही शनि के तरफ भी आ रही हैं। तो यह रेखाएं आपको जीवन में संघर्ष के बाद में बहुत अत्यधिक सफलता देने में सक्षम है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम यही होती है कि हार्ड लाइन को क्रॉस करती है तो बहुत सारे चीज़ों में अपने इमोशंस, फीलिंग्स को मारना पड़ता है। जैसे किसी इंसान से आपका प्रेम है, उनसे दूर रहना मुश्किल है, लेकिन आपके करियर या आपके सक्सेस के लिए आपको कुछ समय दूर जाना पड़ेगा। उस तरीके के इमोशंस जिसमें इमोशंस को ख़त्म करना बहुत मुश्किल है, लेकिन वहाँ पर कुछ समय के लिए इमोशंस अगर ख़त्म करेंगे तो यह कॉम्बिनेशन आपको राजा तुल्य बना देगा। और यह चीज़ आपके जीवन में मात्र दो साल के अतिरिक्त परीक्षा लेने आएगी। अब ये किस रूप में आएगी यह आपको देखना है, लेकिन मेन बात यह है कि इमोशंस को अगर कहीं सेक्रीफाइस करना पड़े, फीलिंग्स को सेक्रीफाइस करना पड़े, मन मार के अगर भी कोई काम करना पड़े, आप करिएगा, आपको सफलता बहुत बड़े स्तर की मिलेगी।
बुध की स्थिति अच्छी है बिल्कुल, सूर्य की स्थिति भी अच्छी है और अच्छी हो सकती है उपायों के द्वारा, तब जाके आपको बुधादित्य योग का निर्माण हो सकता है, जिसके कारण बहुत एक्सट्रीम सक्सेस ग्रोथ देखने को आपको काम में मिलेगा। पार्टनर थोड़े डोमिनेटिंग साबित होते हैं और आपका भी डेडिकेशन पार्टनर के प्रति ज़्यादा रहने वाला है। हार्ट लाइन की कंडीशन बहुत बेटर हो रही है आपकी, तो इसलिए हेल्थ में बहुत अच्छा सुधार देखने को मिलेगा। मेजर हेल्थ इशू वगैरह ये सब कुछ भी रहने नहीं वाला है। इसके बाद में मस्तिष्क रेखा के ऊपर में पहले मंगल की रेखा भी बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई है और मंगल की रेखा जल्दबाजी, हड़बड़ी, उतावलापन इन सब चीज़ों को दर्शाती है और मानसिक तनाव आपको पहले भी आ, आया हुआ है, यानी 18 से इक्कीस, साढ़े इक्कीस साल के बीच में, खासकर करियर और रिलेशन को लेकर के। उसके बाद में और थोड़ी थोड़ी रेखाएं आई हैं और अभी थोड़ा ज़्यादा तनाव रहा, लेकिन आगे चल के मानसिक तनाव उतना नहीं है। बार बार आपकी विचारधारा, सोचने समझने की क्षमता में परिवर्तन होता रहा, लेकिन अब विचारधारा एक समान की रहेगी, कोई परिवर्तन नहीं, सुकून, शांति और मानसिक मजबूती, ये सब आपके जीवन में एकाएक आने वाला है। जीवन रेखा में राहु रेखाओं ने या मंगल की रेखाओं ने जो ज़्यादा प्रताड़ित या तकलीफ देती हुई दिखाई दे रही है, वो समय है आपका छब्बीस सत्ताईस, हेल्थ को लेकर के वापस उनतीस, इसके बाद इकतीस से तैंतीस, फिर उसके बाद चौंतीस और छत्तीस, पैंतीस छत्तीस में भी रेखाएं हैं, लेकिन पैंतीस छत्तीस और चौंतीस अभी आने में समय है। मोस्ट प्रोबेबली पैंतीस छत्तीस का ये जो नेगेटिव लाइन है इसको आप ठीक अभी से कर सकते हैं रेमेडीज़ के द्वारा। एंड प्रोग्रेसिव लाइन बहुत प्रोमिनेंट आपके पाम से निकली हुई है, तो आप अपने business, independent work, self employment या स्किल्स को डेवलप करके बहुत ज़्यादा सक्षम अमीर बन सकते हैं। बायफोर्क का कॉम्बिनेशन ट्रैवलिंग्स को और शुक्र की तरफ लाइफ लाइन झुकना यानी लॉन्ग लाइफ को रिप्रेजेंट यह कर रहा है। और शुक्र की आड़ी रेखाएं थोड़ी ज़्यादा है, मंगल की भी रेखा ज़्यादा है। मंगल के उपाय के बाद शुक्र की आड़ी रेखा खत्म होना शुरू होगी, जिसके कारण पार्टनर का हेल्थ इशू खत्म होने लगेगा, आपका भी हेल्थ में बहुत सुधार आएगा और घरेलू मसले, तकलीफ, परेशानियां जब खत्म होना शुरू होती है तो आड़ी रेखाएं कम होना शुरू हो जाती हैं, जिसके कारण मैरिड लाइफ में, प्लेजर फुलफिलमेंट में, लग्जरीज कंफर्ट या मटेरियलिज्म में बहुत सुख शांति और आराम देखने को मिलता है। चंद्र की स्थिति अच्छी है तो आपका मन बहुत साफ सुथरा है, मन बहुत अच्छा है, मन बहुत कोमल भी है आपका। जितना अच्छा सोचें, बोलें, दूसरों के लिए करें समाज सेवा के अतिरिक्त, उतना अच्छा चंद्र आपको जीवन शैली देते जाएंगे, मन लायक सभी तरह के काम होते चले जाएंगे। और मनी ट्रायंगल अभी आपका इनकम्प्लीट है, ये रेखा थोड़ी और स्ट्रांग होनी चाहिए और यहाँ पर ये लक लाइन भी स्ट्रांग होनी चाहिए। देन आफ्टर बहुत अच्छा पैसा आना रुकना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पर बहुत सारे साइन अभी बन सकते हैं, जैसे मजबूत सूर्य रेखा आ सकता है, ट्रायंगल का साइन आ सकता है, इधर पे ट्रायंगल का साइन आ सकता है। अगर ये सारे साइन आए तो name, fame, wealth, property, prosperity, ये सब कुछ आपके लाइफ में बढ़ जाएगा चालीस के उम्र तक आते आते तक।
और लेफ्ट पाम में हम देखें तो यहाँ पर भी आपके सन लाइन के कंपैरिजन में जो मरकरी लाइन है वो इनफ अमाउंट में डेवलप है, अच्छी जा रही है और अधिकतर रेखाएं जो है मरकरी की तरफ ही झुक रही है, इसलिए आगे चल कर के बिजनेस में ही एक्सट्रीम सक्सेस या ग्रोथ है। और कंटिन्यूअस उतार चढ़ाव जीवन में आपने देखा ही सही, जब से सत्ताईस अट्ठाईस का समय आपने देखा तब से अभी तक चल रहा है। लेकिन आने वाले लाइफ में ऐसा कुछ भी मेजर प्रॉब्लम नहीं होगा। बेफिजुल का भ्रमित, ओवर थिंकिंग और नेगेटिव थिंकिंग से बचना है। खुद के बुद्धि, विवेक, ज्ञान, योग्यता पे आध्यात्मिक गुण को बढ़ाते हुए कार्य करना है। जीवन में सब कुछ खुद चल के आपके पास आएगा। सेविंग के बजाय इन्वेस्टमेंट पे ध्यान दीजिएगा तो पैसों का बहुत ज़्यादा सदुपयोग होगा। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के विषय में। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछें। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।